हेलो भाइस हो आगते हैं आपका फीड से एक नए वीडियो में तो भाई आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं कि आप अपने ट्रेक्टर का जो तेल बढ़ाते हो उसके क्या नुकसान होते हैं और क्या फाइदे होते हैं तो इस वीडियो में आज हम उसी के बारे में बात कर हैं तो बाइ वीडियो में एंड तक बनी रहना और जो वाई चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बैल आइकान भी प्रेस कऱ लेना तो चलो वाई वीडियो को सुरु करते हैं तो यह है आपके ट्रक्टर का फंप तो भाई, तीन सलंडर में ट्रेक्टर है, भाई, बोस का पम्प है, तो भाई, अगर आप अपने ट्रेक्टर का तेल बढ़वाते हो, तो उसमें नुक्सान क्या है? नुकसान यह है भाई आपके ट्रेक्टर का जो पंप होता है वो दो से तीन साल चलेगा और भाई आपके ट्रेक्टर में ज्यादा तेल भी ज्यादा लेगा फिलाल 5 लिटर ले रहा है तो भाई आपका ट्रेक्टर ये 6-7 लिटर तक भी जा सकता है तो भाई आपका पाहि तो इसमें भी बहुत सब्साइबाते हैं जो करते हैं। तो आपने देखा भी होगा उसमें जो लोड लेता है आग्या पानी डालते रहते हैं बहुत ज्यादा उनका स्लेंसर भी देखा होगा आपने बहुत ज्यादा लाल हो जाता है और कभी कभी तो आग भी लग जाती है तो उसका यही कारण होता है इसमें जो उनका तेल बढ़ा होगा है बिल्कुल और जो इसकी सेटिंग होती है अपने आप फिर वो कभी भी सेट नहीं आती है आप चाहिए कितनी भी कोशिश कर लिए ऐसा पंप बिल्कुल भी नहीं होगा फिर भाई तो अगर भाई आपको कमपीटिशन में चलाना है तो भाई आप टेक्टर बड़ा ले सकते हो जैसे कि यह 55 HP का टेक्टर है तो भाई आप 65 HP का टेक्टर ले सकते हो तो आप उसको कमपीटिशन में चला सकते हो तो उसके कोई दिक्कत नहीं आए कि भाई तेल का खर्चा भी व तो वीडियो में कमेट करके जुरूर बताना अगर किसी के सामने ऐसी प्रोबलम आती है यह चीज करने से आपका टेक्टर ज्यादा तेल लेगा भाई तो इसको आप वैसे भी नहीं चला सकते भाई वैसे प्रोबलम होगी नॉर्मल भाई अगर इस चीज को करते हो भाई तो आप ज़्यादा तेड़ चला भीन सकते टेक्टर को ज्योंकि ज़्यादा हीट होगा टेक्टर आप उसके अपर बैठ भीन सकते तो इतना हीट हो जाता है भाई जिससे कि आपको हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलती रहे तो फिर मिलते हैं आपको नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई